अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी अहम खबरें जो आ रही हैं वो आप दोस्तों के साथ शेयर करने वाले हैं। जो सऊदी अरब में रहने वाले अजनबी लोग हैं उन तमाम लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा अहम और इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं, सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखें। चलिए भी बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के प्रवक्ता डॉक्टर मोहम्मद अल अबद अल अली के मुताबिक सभी लोगों को सेहती एप्लीकेशन के ज़रिए से वैक्सीन हासिल करने की प्रोसेस को पूरा करना चाहिए। सभी के हेल्थ और उनकी सेफ्टी के लिए टीका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यानी कि सभी के सेहत और सलामती के लिए टीका बहुत ही ज़्यादा अहम है। अखबार 24 के मुताबिक कोरोना वायरस की ताज़ा हालात को बयां करने के लिए मंगल को आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोहम्मद अल अली ने कई सवालों के जवाब दिए। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के प्रवक्ता ने कहा कि टीका के हवाले से जो डराने वाली खबरें फैलाई जा रही हैं, इन तमाम खबरों पर कान न धरा जाए, क्योंकि उन्होंने यकीन दिलाया कि सऊदी अरब के ज़रिए चुने गए टीके सेफ़ और इफ़ेक्टिव हैं और सभी के लिए सामान्य रूप से उपलब्ध हैं। अल अबद अल अली ने कहा है कि अगले फेज़ में टीका अभियान के दायरे को और बढ़ाया जाएगा और देश के सभी हिस्सों में सभी कैटेगरी को कोरोना के खिलाफ टीका लगाया जाएगा। तो जो भी खबरें बताई जाती रहती हैं कि टीका लगाने से ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो इस तरह की खबरों पर जो है वो यकीन ना किया जाए। बाकी सऊदी अरब में जो टीका आ रहा है, जो वैक्सीन आ रही है, वो पूरी तरीके से सेफ़ है और इसका अच्छे से टेस्टिंग वगैरह करने के बाद ही अप्रूवल जो है वो सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से दिया जाता है। तो जो लोग भी टीका लगवाना चाहते हैं वो सऊदी सेहती एप्लीकेशन में रजिस्टर कर लें और जब भी आपका सीरियल आएगा तो आपको बुलाया जाएगा, उसके बाद आप लोग जाकर टीका लगवा सकते हैं। इसके अलावा आपको जानकारी ये भी दे दें कि मक्का मुकर्रमा के इलाके में भी एक सेंटर का उद्घाटन कर दिया गया है, टीका सेंटर का उद्घाटन कर दिया गया है और मक्का मुकर्रमा के इलाके में जो लोग भी रहते हैं वो लोग भी सेहती एप्लीकेशन में रजिस्टर कर सकते हैं। जब भी आपका सीरियल आएगा तो आपको मक्का मुकर्रमा के सेंटर में बुलाया जाएगा और आप लोग जाकर टीका लगवा सकते हैं। सऊदी अरब में सभी गाड़ियों के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी का होना कानूनी तौर से ज़रूरी है। इंश्योरेंस दस्तावेज में कहा गया है कि 12 मामलों में इंश्योरेंस कंपनियां ड्राइवर या ट्रैफिक के जिम्मेदार शख्स को मुआवजा देने से इनकार कर सकती हैं। तो वो 12 मामले कौन-कौन से हैं आप लोग जान लें, ताकि अगर आपकी गाड़ी का इंश्योरेंस है, अगर आप इन 12 मामलों में पाए जाते हैं तो हो सकता है कंपनियां आपको मुआवजा देने से इनकार कर सकती हैं। पहला ये कि गलत जानकारी के सबूत मिलने पर, इंश्योरेंस फॉर्म में अहम जानकारी छुपाने पर, जानबूझकर ट्रैफिक हादसे की वजह बनने पर, उल्टी तरफ गाड़ी चलाने पर, इंश्योरेंस फॉर्म में बताई गई पोजीशन में कोई बदलाव हुआ तो 20 दिनों के अंदर अंदर इंश्योरेंस कंपनियों को खबर न करने पर, नशे की हालत में गाड़ी चलाने के सबूत मिलने पर, 18 साल से कम उम्र के शख्स को ड्राइविंग के सबूत मिलने पर, शर्त यह है कि 18 साल से कम उम्र वाला शख्स खुद इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदे हुए न हो। इंश्योरेंस कंपनियां पॉलिसी खरीदार को ऐसी सूरत में भी इनकार कर सकती हैं ये साबित हो जाए कि हादसे के वक्त पॉलिसी होल्डर गाड़ी का लाइसेंस उस गाड़ी के लिए ख़ास नहीं है जिसे पॉलिसी होल्डर चला रहा था, जबकि हादसे की हादसे के वक्त ड्राइवर का लाइसेंस समाप्त हो जाने पर, हादसे में हादसे के वक्त गाड़ी में ज़्यादा मुसाफिरों के सवार होने पर, बशर्त कि ये साबित हो जाए कि हादसा ज़्यादा मुसाफिरों के सवार होने पर ही पेश आया, तो ऐसी सूरत में भी इंश्योरेंस कंपनियां जो हैं वो मुआवजा देने से इनकार कर सकती हैं। आगे बताया ये गया है कि अगर गाड़ी चोरी या छिन जाने के सबूत मिलते हैं, बशर्त कि चोरी या छिन जाने की रिपोर्ट दर्ज न कराई गई हो, तो ऐसी सूरत में भी जो इंश्योरेंस कंपनियां हैं वो मुआवजा देने से इनकार कर सकती हैं। तो आप तमाम लोग भी इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें कि अगर कभी भी गाड़ी चोरी या छिन जाती है आपकी, तो फ़ौरन ही आप इसकी रिपोर्ट दर्ज करवा दें। जबकि इंश्योरेंस कंपनियों को भी एक बात का पाबंद बनाया गया है कि अगर पॉलिसी होल्डर को वो मुआवजा नहीं देना चाहती हैं तो 20 दिनों के अंदर अंदर उनको जानकारी देना ज़रूरी होगा। अगली अपडेट ये है कि जैसा कि आप सामने स्क्रीन पे देख सकते हैं, बी मुरलीधरन जो इंडिया के विदेश मंत्री हैं, उनकी तरफ से अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट किया गया है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि जो भारतीय इस वक्त दुबई में फंसे हुए हैं, चाहे वो सऊदी अरब जाने के लिए दुबई पहुंचे हुए थे या फिर कुवैत जाने के लिए दुबई पहुंचे हुए थे, उन तमाम लोगों से ये कहा गया है कि वो वापस इंडिया लौट आएँ। इस हवाले से उन्होंने ये भी कहा है कि अगर किसी को कोई दिक्कत है तो वो इंडियन एम्बेसी जो दुबई के अंदर मौजूद है उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये एक अपडेट जारी हुई थी जो सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाए। हालांकि अभी दुबई में आप लोगों को पता ही है कि बहुत सारे भारतीय जो हैं वो फंसे हुए हैं, ख़ास तौर से सऊदी अरब आने के लिए काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं वो दुबई में फंसे हुए हैं और कुवैत जाने के लिए भी भारतीयों की बहुत ही ज़्यादा तादाद है जो इस वक्त दुबई में फंसे हुए हैं। तो ऐसे में अभी दुबई से कुवैत की जो फ़्लाइटें हैं वो 21 फरवरी से चालू होने वाली, यानी कुवैत अपनी फ़्लाइटें जो हैं वो 21 फरवरी से ओपन कर रही है। तो ऐसे में जो लोग कुवैत में एंट्री करना चाहते हैं वो तमाम लोग तो जा सकते हैं, लेकिन अभी तक सऊदी अरब के हवाले से कोई भी अपडेट जारी नहीं की गई है, कोई भी तारीख का ऐलान नहीं किया गया है, ना ही कोई हफ्तों का ऐलान किया गया है कितने टाइम के बाद सऊदी सरकार अपनी फ़्लाइटों को ओपन करेगी। तो यहाँ पर आप लोग भी अपने हिसाब से देख सकते हैं आपको क्या सही लगता है क्या नहीं लगता है, आप उसी हिसाब से कर सकते हैं। क्योंकि मुझे भी पता है बहुत सारे लोग कर्जा पानी लेकर दुबई तक पहुँचे हैं, क्योंकि लोगों के पास पैसा नहीं था और डायरेक्ट फ़्लाइटें ओपन नहीं हो रही थी, तो लोग मजबूरन जो हैं वो कर्जा पानी लेकर दुबई तक पहुँचे हैं। ऐसे में अगर वो लौट जाते हैं तो उनका जो भी पैसा वो लगाकर दुबई तक पहुँचे हैं वो पैसा भी बर्बाद होगा। तो इसीलिए आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, जो आपको सही लगे वो आप कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जैसा कि आप लोगों के सवाल आते रहते हैं कि भाई हमें सऊदी अरब से छुट्टी पर जाना है, नहीं सऊदी अरब से छुट्टी पर जाना है, तो अभी सऊदी अरब से छुट्टी जाना सही रहेगा या नहीं, इस बारे में आप ज़रूर से बताएं। तो हम क्या बताएं दोस्तों, आपके सामने ही हालात हैं कि क्या हालात अभी चल रहे हैं। सऊदी सरकार ने 20 देशों की फ़्लाइटें जो हैं वो बंद कर रखी हैं, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान वगैरह शामिल है। तो ऐसे में अगर आप सऊदी अरब से छुट्टी पर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सऊदी अरब से फ़्लाइटें जो हैं वो चल रही हैं। आप किसी भी देश में छुट्टी पर जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, फन एग्जिट भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा इंतज़ार कर लें, हफ्ता पंद्रह दिन महीने भर, इंशाल्लाह फ़्लाइट के हवाले से कुछ ना कुछ अपडेट जो है वो जल्द ही सऊदी सरकार जारी करेगी। लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई रियल सोर्सेज के हवाले से अपडेट जारी नहीं हुई है, लेकिन बहुत ही जल्द इस बारे में सऊदी सरकार कोई ना कोई अपडेट ज़रूर जारी करेगी। जैसे ही अपडेट आती है मैं आप लोगों को अपडेट ज़रूर करूंगा। फ़िलहाल अगर आप सऊदी अरब से छुट्टी पर जाना चाहते हो, ज़रूरी है, इमरजेंसी है छुट्टी पर जाना, तो आप जा सकते हो, लेकिन आप लोग जो है वो छुट्टी ज़्यादा लगवा कर जाएं ताकि आपको बाद में वापसी के टाइम दिक्कत का सामना ना करना पड़े।